Hello everyone, welcome to PW IIT JAM and CSIR NET YouTube channel. आप सभी का target IIT JAM 2025 free YouTube series में बहुत स्वागत है। आज हम लोग हमने Plant Physiology की सीरीज को स्टार्ट किया हुआ है। सबसे पहले हमने Plant Physiology में प्लांट हार्मोन्स ऑक्सिन के बारे में जाना। आज हम लोग साइटोकाइनिन के बारे में पढ़ने वाले हैं बच्चों। पहले हम इनिशियल शुरुआत करेंगे, जो हमने ऑक्सिन को स्टडी किया है उसके बारे में थोड़ा सा रिवीजन करेंगे, उसके बाद हम आगे मूव ऑन करेंगे, अ, साइटोकाइनिन पे। चलिए शुरू करते हैं बच्चों। साइटोकाइनिन शुरू करने से पहले मैंने आपसे बोला कि हम लोग क्या शुरुआत करने वाले हैं, हम ऑक्सिन को पढ़ेंगे, that is auxin का रिवीजन करेंगे सॉर्ट ऑफ। मैंने आपसे क्या कहा था, ऑक्सिन सबसे पहले किसने डिस्कवर किया था? डिस्कवर एक्सपेरिमेंट बहुत लोगों ने किया थे, बहुत सारे साइंटिस्ट ने किए थे, लेकिन जो श्रेय दिया जाता है ऑक्सिन के लिए that is given to Fritz Witt. Fritz auxin के लिए, ऑक्सिन डिस्कवरी के लिए श्रेय आपको किसको दिया जाता है? फ्रिट्ज वेंट को। ठीक है, क्यों? क्योंकि इन्होंने ही बेसिकली ऑक्सिन टर्म दिया था, प्लस इन्होंने एक जेलेटिन बेस्ड एक्सपेरिमेंट किया था जिससे इन्होंने ये बताया था कि ऑक्सिन बेसिकली लैटरल मूवमेंट से, अ, जो शूट एपिकल मेरिस्टम है वहां पे सिंथेसाइज होता है और मूव ऑन टू करता है रूट्स में, रूट की डेवलपमेंट को प्रमोट करता है, राइट। अब फ्रिट्ज वेंट ने किस पे एक्सपेरिमेंट किया था? अगर हम फ्रिट्ज वेंट के एक्सपेरिमेंट को देखें कि किस, किस प्लांट को यूज करके उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, तो फ्रिट्ज वेंट ने ओट के प्लांट को यूज किया था। और मैंने आपसे कहा है जाम के उसमें ओट ना देके हो सकता है ओट का साइंटिफिक नेम दिया जाए, तो आपको हमेशा याद रखना है ओट का साइंटिफिक नेम क्या है, एविना सटाइवा। एविना सटाइवा। इसके कोलियोप्टाइल टिप का जब एलोंगेशन स्टडी कर रहे थे फ्रिट्ज वेंट, तब उन्होंने डिस्कवर किया था, तब उन्होंने बताया था कि ऑक्सिन भी एक ऐसा कंपाउंड है जो प्लांट अपनी शूट एपिकल मेरिस्टम में सिंथेसाइज करता है। उसका फंक्शन कहाँ पे है बच्चों? उसका फंक्शन आपको हमेशा याद रखना है, क्योंकि आज हम साइटोकाइनिन पढ़ने वाले हैं और साइटोकाइनिन ऑक्सिन का जो रिलेशन होता है वो ऑपोजिट टाइप ऑफ रिलेशन होता है। मतलब ऑक्सिन आपका कहाँ पे सिंथेसाइज हो रहा है? ऑक्सिन आपका सिंथेसाइज हो रहा है इस तरीके से। अगर आप नोट करोगे, ये हमारा ये शूट टिप है, ठीक है, दिस इज शूट टिप या शूट एपेक्स बोल सकते हो आप। ये शूट एपेक्स में आपका प्रेजेंट होता है शूट एपिकल मेरिस्टम, और शूट एपिकल मेरिस्टम में सिंथेसाइज होता है ऑक्सिन, राइट। अब ये तो आपका शूट टिप की बात हो गई। वहीं अगर हम साइटोकाइनिन की बात करें तो साइटोकाइनिन कहाँ सिंथेसाइज होता है? साइटोकाइनिन सिंथेसाइज होता है रूट में, रूट के एपेक्स में, एपिकल पोर्शन में, जहां पे प्रेजेंट होते हैं रूट एपिकल मेरिस्टम।
और वो वहां पे सिंथेसाइज करते हैं साइटोकाइनिन को। साइटोकाइनिन सिंथेसाइज रूट में हुए, लेकिन डेवलपमेंट किसका प्रमोट करेंगे? शूट डेवलपमेंट प्रमोट करेंगे। और ऑक्सिन सिंथेसाइज होता है शूट एपिकल मेरिस्टम में, लेकिन डेवलपमेंट किसका प्रमोट करता है? Root formation, that is root development को प्रमोट करता है। इसीलिए हम बोलते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव रेगुलेटर्स की बात करते हैं, जो आज हम साइटोकाइनिन में पढ़ने वाले हैं। तो ये एक मेजर फंक्शन होता है ऑक्सिन का। आपसे ऑक्सिन से रिलेटेड नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आ सकता है कि ऑक्सिन का जो बायोसिंथेसिस होता है उसमें आप प्रिकर्सर किसको यूज करते हो? तो ऑक्सिन के प्रिकर्सर कौन होता है बच्चों? ट्रिप्टोफैन होता है ऑक्सिन के लिए प्रिकर्सर। जब हमें ऑक्सिन का सिंथेसिस करना होता है तो हम किसको यूज करते हैं? हम यूज करते हैं ट्रिप्टोफैन अमाइनो एसिड को। अब इस पे कैसा क्वेश्चन आ सकता है? इस पे क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सा आउट ऑफ चार आपको अमाइनो एसिड दिए होंगे और उसमें बोला होगा आउट ऑफ दीज फोर या कितने भी अमाइनो एसिड दिए होंगे आपको चूज करना है which is the right precursor for synthesis of auxin. तो आप आंसर क्या दोगे? आपको तो पता है ऑक्सिन किससे सिंथेसाइज हो रहा है, कौन से अमाइनो एसिड से हो रहा है, ट्रिप्टोफैन से हो रहा है, ट्रिप्टोफैन अमाइनो एसिड से हो रहा है। इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं tryptophan is the amino acid which is required for the biosynthesis of auxin. हमने कुछ नेचुरली ऑक्सिन थर्ड फोर्थ जो टाइप का क्वेश्चन आ सकता है ऑक्सिन से related, that is naturally occurring auxins क्या होते हैं? तो नेचुरली अकरिंग ऑक्सिन्स में हमने क्या पढ़ा बच्चों? हम जब नेचुरली अकरिंग ऑक्सिन्स के बारे में बात करते हैं, नेचुरली अकरिंग ऑक्सिन्स की बात करते हैं तो नेचुरली अकरिंग ऑक्सिन्स में हमारे पास आईएए होता है, that is indole three acetic acid. सबसे कॉमन एग्जाम्पल है, ये सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला एग्जाम्पल है, तो इसीलिए हमेशा याद रखना indole three acetic acid, indole three propionic acid, indole three butyric acid, बहुत सारे टाइप, फिनाइल एसिटिक एसिड, ये भी आपने पढ़ा है, राइट। तो कुछ टाइप के तो आपके नेचुरली अकरिंग ऑक्सिन्स होते हैं, अपार्ट फ्रॉम दैट कुछ सिंथेटिक भी होते हैं जिसपे अगेन क्वेश्चन आता है। कैसा क्वेश्चन आ सकता है? IIT JAM में सबसे पहले अब बच्चों ये बोला जाएगा, आपको एमसीक्यू में दिया जाएगा, आप आइडेंटिफाई करो which is a naturally occurring auxin, और दिए नाम किसके जाएंगे? तीन आपके सिंथेटिक ऑक्सिन्स होंगे, जैसे हो सकता है टू फोर डी हो, एन ए ए हो, राइट। अपार्ट फ्रॉम दैट आपका या तो यहाँ लिखा होगा आई ए ए या फिर जियाटिन करके लिख दिया, तो आपको पता होना चाहिए I A A that is indole three acetic acid हो गया, या फिनाइल एसिटिक एसिड हो गया, या इंडोल ब्यूटायरिक एसिड हो गया। इनमें से कोई भी अगर एग्जाम्पल में दिए दे आर नेचुरली अकरिंग। और सिंथेटिक में एग्जाम्पल क्या आ जाएगा? अगर हम सिंथेटिक की बात करें, ये एक सॉर्ट ऑफ क्विक रिविजन है बच्चों। सिंथेटिक अकरिंग, सिंथेटिक ऑक्सिन्स अगर हम देखें तो सिंथेटिक ऑक्सिन्स में आपकी हमारे पास होते हैं एन ए ए, नेप्थाइल या naphthalene acetic acid, and second होता है आपका टू फोर डी, बहुत commonly used grow artificial that is synthetic. अगर आपसे ऑक्सिन्स के बारे में पूछें तो सिंथेटिक ऑक्सिन्स में आपके पास आता है नेप्था, नेप्थलीन या नेप्थाइल एसिटिक एसिड या two four dichlorophenoxy acetic acid. Two four D क्या है बच्चों? Two four dichlorophenoxy acetic acid. ये दोनों ही आपके किसके एग्जाम्पल होते हैं? सिंथेटिक ऑक्सिन्स के एग्जाम्पल होते हैं। चलिए इतनी हमारी बात हो गई, कुछ फिजियोलॉजिकल फंक्शंस की अगेन बात कर लेते हैं ऑक्सिन्स की। ठीक है, हम किसकी बात कर रहे हैं बच्चों? हम बात कर लेते हैं, क्विकली रिवाइज ही तो कर रहे हैं, physiological functions of functions of auxin. जब हम फिजियोलॉजिकल फंक्शन की बात करते हैं तो मैंने आपको एक चीज बताई है, अगर हमारा जो ट्रिप्टोफैन को यूज करके ऑक्सिन सिंथेसाइज हो रहा है तो वो पाथवे को हम क्या बोलते हैं? Indole three pyruvic acid pathway बोलते हैं। अब indole three pyruvic acid pathway tryptophan को एज अ प्रिकर्सर यूज करके कन्वर्ट करता है into naturally occurring indole three acetic acid, जो नेचुरली अकरिंग ऑक्सिन है। अब ऑक्सिन तो बन गया, ऑक्सिन बना तो उसका ट्रांसपोर्ट भी होगा। जो ट्रांसपोर्टेशन होता है ऑक्सिन का वो किसके थ्रू होता है? पोलर ट्रांसपोर्ट होता है, यूनिडायरेक्शनल होता है, एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है, प्लस क्या है, किस पाथवे से होता है? एपोप्लास्टिक पाथवे से इसका ट्रांसपोर्ट होता है बच्चों। तो अब आपको क्या है, जब ट्रांसपोर्ट होता है तब हम उसके बाद कहाँ कहाँ वो जाता है और क्या क्या फंक्शन परफॉर्म करता है उसको बोलते हैं फिजियोलॉजिकल फंक्शंस ऑफ ऑक्सिन। सबसे पहला फंक्शन आपका क्या होता है बच्चों? पहला फंक्शन होता है सेल डिफ्रेंसिएशन। सेल डिफ्रेंसिएशन मतलब क्या है? अगर आपने ऑक्सिन जाइलम में ऑक्सिन की कंसंट्रेशन डाली, हाई कंसंट्रेशन डाली, तो जाइलम डिफ्रेंशिएट हो जाता है डिफरेंट टिश्यूज में। जैसे जाइलम डिफ्रेंशिएट कैसे, जाइलम हो जाएगा जाइलम वेसल्स में, जाइलम ट्रैकीड्स में, जाइलम फाइबर्स में और जाइलम पेरेन्काइमा में। सिमिलरली अगर आपके ऑक्सिन का कंसंट्रेशन लो है तो फ्लोएम डिफ्रेंशिएट होता है इसी तरीके से सीव ट्यूब्स में, सीव सेल्स में, या फिर आपका फ्लोएम पेरेन्काइमा, फ्लोएम फाइबर्स, इस तरीके से ये भी डिफ्रेंशिएट होता है। डिफरेंस क्या हो गया कि ऑक्सिन की कंसंट्रेशन आपकी लो है तो फ्लोएम डिफ्रेंशिएट होगा और अगर हाई है तो जाइलम डिफ्रेंशिएट होगा। फिजियोलॉजिकल फंक्शन होता है तो आपका ऑक्सिन प्रमोट करता है सेल एलोंगेशन। एलोंगेशन जब हम सेल एलोंगेशन की बात करते हैं तो सेल एलोंगेशन का मतलब क्या है, यहाँ पे जब ऑक्सिन का ट्रांसपोर्टेशन होता है तो देयर इज डिफरेंस क्रिएट होता है पीएच में। जब सेल वॉल में पीएच में डिफरेंस क्रिएट होता है तो सेल वॉल तो हमारी सेल्यूलोज से बनी हुई है, सेल्यूलोज में एक्सटेंशंस होते हैं, दैट इज फ्लेक्सिबिलिटी आती है, जिसके वजह से एक सेल क्या होता है, एलोंगेट करता है। तो सेकेंड रीजन ऑक्सिन के वजह से due to change in pH, auxin के ट्रांसपोर्टेशन की वजह से पीएच में जो चेंज आता है उसके वजह से सेल वॉल की एक्सटेंशन होता है, या फिर आप बोल सकते हो सेल वॉल एलोंगेट करती है या सेल एलोंगेट करता है। Third important point for auxin क्या है, ऑक्सिन सिंथेसाइज हुआ शूट एपिकल मेरिस्टम में, फॉर्मेशन या डेवलपमेंट किसकी करवाता है? Root formation, that is root formation को रेगुलेट करता है आपका ऑक्सिन। और रूट फॉर्मेशन में भी कैसे रेगुलेट करता है बच्चों? रूट फॉर्मेशन में भी रेगुलेट करता है आपके एडवेंटिशियस या लैटरल रूट फॉर्मेशन को। प्राइमरी रूट फॉर्मेशन को वो ज्यादा प्रमोट नहीं करता, लेकिन करता किसको है? एडवेंटिशियस रूट को और लेटरल रूट फॉर्मेशन को। तो ये तीन पॉइंट्स तो आपके हो गए बच्चों। चौथा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है एपिकल डोमिनेंस, प्रमोट करता है एपिकल डोमिनेंस। आप सोच रहे होगे मैं वापस से क्यों रिवाइज करवा रही हूँ बच्चों इसे, क्योंकि अभी आप कुछ ऐसे फंक्शंस यहाँ पे देखोगे जो बिल्कुल ऑपोजिट परफॉर्म करता है साइटोकाइनिन। इसीलिए दिमाग में पहले ऑक्सिन्स के फंक्शंस को आप लोग रख लो, ताकि आप जब साइटोकाइनिन के फंक्शंस को पढ़ोगे तो आप सोचोगे अच्छा ऑक्सिन में ऐसा होता है तो साइटोकाइनिन का ऑपोजिट फंक्शन होगा, रिलेट करके ईजिली आपको याद रहेगा। एपिकल डोमिनेंस को प्रमोट करना मतलब ऑक्सिन क्या करता है, जब ऑक्सिन शूट एपिकल मेरिस्टम में सिंथेसाइज हो रहा है तो ये क्या करेगा, शूट का जो एपिकल पोर्शन है ना, हमेशा उसी के ग्रोथ, वो ही ग्रो करे जहां पे वो प्रेजेंट है वो ही ग्रो करे। इस तरीके से लैटरल बड फॉर्मेशन या लैटरल ग्रोथ को प्रमोट नहीं होने देता जब तक ऑक्सिन वहां पे प्रेजेंट है, उस साइट पे सिंथेसाइज हो रहा है शूट एपिकल मेरिस्टम में। जैसे ही आपने शूट के एपेक्स को कट कर दिया तो अब आप देखते हो कि लैटरल बड या लैटरल, अ, ब्रांचेस फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाता है, जो लैटरल फॉर्मेशन है वो शुरू हो जाता है। वो क्यों होता है? क्योंकि अब तो ऑक्सिन का कोई साइट बचा नहीं जो सिंथेसाइज हो रहा है। यहाँ पे साइटोकाइनिन अपना रोल प्ले करता है और लैटरल बड फॉर्मेशन को प्रमोट करता है। इस तरीके से हम बोलते हैं जब तक आपकी शूट एपिकल मेरिस्टम प्रेजेंट रहेगी तब तक लैटरल बड फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा। उसको बोलते हैं एपिकल डोमिनेंस, एपेक्स का डोमिनेंस है ये due to presence of auxin. ठीक है, एपिकल डोमिनेंस को प्रमोट करता है, फ्रूट डेवलपमेंट को, फोटोट्रोपिज्म को। फोर्थ पॉइंट ये हो गया। फिफ्थ पॉइंट आपका क्या था? फोटोट्रोपिज्म को। फोटोट्रोपिज्म, लाइट जिस डायरेक्शन में है, movement of plant different part of a body, जो प्लांट की बॉडी है उसके डिफरेंट पार्ट्स का लाइट की तरफ को मूव करना, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं फोटोट्रोपिज्म। ठीक है, ये भी होता है due to auxin, auxin promote करता है इस चीज को। सिक्स्थ पॉइंट अगर हम देखें बच्चों, लास्ट पॉइंट है ये फ्रूट डेवलपमेंट। फ्रूट डेवलपमेंट, आप जानते हो फ्रूट के डेवलपमेंट को या पार्थेनोकार्पी को या फ्रूट सेट को प्रमोट कौन करता है? ऑक्सिन प्रमोट करता है। ये कुछ फंक्शंस थे बच्चों, ये कुछ चीजें थी जो हमने पिछले क्लास में पढ़ी थी और हमने अभी रिवाइज कर ली है। चलिए अब हम बात करते हैं आज के हमारे चैप्टर के टॉपिक की, दैट इज साइटोकाइनिन। आज हमारा सेकंड क्या है बच्चों? साइटोकाइनिन।
साइटोकाइनिन। अब अगर हम साइटोकाइनिन या साइटोकाइनिन्स की बात करते हैं तो सेकेंड प्लांट ग्रोथ हार्मोन है। हमने पांच बेसिकली मेजर फाइटो हार्मोन्स पढ़ने वाले हैं हम लोग, जिसमें हम ऑक्सिन पढ़ चुके हैं। ऑक्सिन को भी क्या बोला जाता है बच्चों? ऑक्सिन को भी बोला जाता है ग्रोथ प्रमोटिंग हार्मोन, क्योंकि आपने देखा शूट रूट डेवलपमेंट हो गया, फ्रूट डेवलपमेंट हो गया, इन सब चीजों में ऑक्सिन प्ले कर रहा है एक रोल। सिमिलरली साइटोकाइनिन भी क्या है, इसको भी आप क्या बोलते हो, ये भी ग्रोथ प्रमोटिंग हार्मोन के तौर पे जाना जाता है। इसके अलावा अगर हम इथाइलिन की बात करें, एब्साइसिक एसिड की बात करें, तो वो क्या होते हैं, वो स्ट्रेस हार्मोन्स है, मतलब वो ग्रोथ को प्रमोट नहीं करेंगे, वो ग्रोथ को इनहिबिट करने का काम करेंगे। लेकिन ये इनहिबिशन जो होता है वो नेगेटिव इनहिबिशन नहीं होता बच्चों। यहाँ पे क्या है, अगर एनवायरमेंट में स्ट्रेस है, बहुत स्ट्रेसफुल एनवायरमेंट में प्लांट प्रेजेंट है, तो वो क्या सिंथेसाइज करेगा, वो एब्साइसिक एसिड या इथाइलिन क्या करेगा, सिंथेसाइज करेगा और कोशिश करेगा कि इस खराब से एनवायरनमेंट में अभी प्लांट ग्रोथ ना करे, अभी प्लांट बिल्कुल चुपचाप शांत डॉर्मेंट टाइप स्टेज पे रहे, मतलब अभी थोड़ा सा लेस मेटाबॉलिकली एक्टिव वैसे स्टेट में रहे, ताकि क्या हो, आप उस स्ट्रेस से निकल जाओ और उसके बाद वापस से ग्रो करो, ठीक है। तो ये ही काम होता है इथाइलिन और एब्साइसिक एसिड का। गिब्रेलिक एसिड वो हम बाद में पढ़ेंगे, वो भी एक टाइप का ग्रोथ हार्मोन ही है, दैट इज प्रमोट जो करता है ग्रोथ हार्मोन को। आज हमारा टॉपिक है साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन क्या है बच्चों? साइटोकाइनिन को अगर हम देखें, साइटो का मतलब होता है सेल, काइनिन का मतलब होता है डिवीजन। तो नाम से ही आपको एक चीज पता चल गई होगी कि साइटोकाइनिन क्या प्रमोट करता है। साइटोकाइनिन प्रमोट करता है सेल डिवीजन को। एक सेल रैपिडली जब डिवाइड होगा और डिफरेंट टाइप के, अब सेल डिवाइड होगा तो ऑब्वियस डिवाइड होने के बाद या तो कुछ ऑर्गन बनाएगा या कोई टाइप का टिश्यू बनाएगा या कोई शेप देगा, कुछ भी हो सकता है, राइट। तो साइटोकाइनिन का जो मतलब होता है दैट इज सेल डिवीजन। सबसे पहले किसने इसको डिस्कवर किया था बच्चों? साइटोकाइनिन का जो एक कॉन्सेप्ट था that was basically given by Miller and Latham. Miller और लेथम ये दो इंडिविजुअल साइंटिस्ट थे, ये दोनों साइंटिस्ट थे जिन्होंने इंडिपेंडेंटली क्या काम किया था, इंडिपेंडेंटली नेचुरली अकरिंग साइटोकाइनिन को डिस्कवर किया था, दैट वाज जियाटिन। और किया भी किसमें से था, कॉर्न। आप जानते हो ना कॉर्न भुट्टा आपने खाया है, राइट। उसमें से इंडिपेंडेंटली इन्होंने क्या किया था, आइसोलेट किया था नेचुरली अकरिंग साइटोकाइनिन जिसका नाम होता है जियाटिन। तो श्रेय किसको जाता है? सबसे पहले साइटोकाइनिन, सबसे पहले साइटोकाइनिन, वो भी नेचुरली अकरिंग साइटोकाइनिन को आइसोलेट करने का जो श्रेय है that that is given to Miller and Latham. और इन्होंने इंडिपेंडेंटली, बोल रही हूँ बच्चों मैं, independently isolated independently isolated cytokinin. इस साइटोकाइनिन का नाम क्या था? जियाटिन फ्रॉम कॉर्न। ये थे। अब इसके अलावा जैसे मैंने बोल दिया बच्चों, ये दो साइंटिस्ट थे, इनके अलावा सिंथेटिक जो, अब नेचुरली तो आपको पता चल गया, कुछ नाम ले लेते हैं या कुछ एग्जाम्पल्स पढ़ लेते हैं नेचुरली अकरिंग साइटोकाइनिन के। नेचुरली अकरिंग साइटोकाइनिन्स, तो उसमें सबसे पहला एग्जाम्पल तो आपका जियाटिन का ही आ गया। बार बार जियाटिन पे क्यों फोकस कर रही है बच्चों? जैसे ऑक्सिन के लिए क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सा नेचुरली अकरिंग ऑक्सिन है, तो वैसे ही साइटोकाइनिन पे भी क्वेश्चन आता है कि इनमें से कौन सा नेचुरली अकरिंग साइटोकाइनिन है। तो आपको इजीली याद रखना है जियाटिन किसमें से निकाला गया था, कॉर्न में से निकाला गया था। तो आप कॉर्न मतलब मेज, अगर कॉर्न नहीं दिया हुआ है, कॉर्न की जगह पे मेज दिया हुआ है, वो भी सही ही होगा, ठीक है, मेज के प्लांट से दिया हुआ है तो वो भी सही होगा। तो जियाटिन आपका नेचुरली अकरिंग है। इसके अलावा आइसोपेंटिनाइल, आइसोपेंटिनाइल एडिनिन, जिसको आईपी या आईपीए भी बोलते हैं, आइसोपेंटिनाइल एडिनिन, ये भी एक नेचुरली अकरिंग आपका साइटोकाइनिन है। अपार्ट फ्रॉम दैट कुछ एग्जाम्पल, जैसे एक एग्जाम्पल आपका और है, that is basically synthetic cytokinin, और ये सिंथेटिक साइटोकाइनिन बेसिकली ऑटोक्लेव्ड, अ, जो हेरिंग स्पर्म है उसमें से आइसोलेट किया गया था, तो उसका भी आपको एग्जाम्पल याद रखना है बच्चों। Synthetic, synthetic cytokinin, synthetic cytokinin किसमें से आइसोलेट किया था? From isolated from autoclaved herring sperm. आपका सिंथेटिक साइटोकाइनिन आइसोलेट किया गया था बच्चों फ्रॉम ऑटोक्लेव्ड हेरिंग स्पर्म। ये फिश हेरिंग स्पर्म है बेसिकली, और इसका नाम क्या था? इसका नाम था काइनेटिन। इसका नाम क्या था बच्चों? इसका नाम था काइनेटिन।
काइनेटिन। तो अब आपको पता चल गया है नेचुरली अकरिंग में जियाटिन होगा, आईपीए होगा, आइसोपेंटेनाइल एडिनिन हो सकता है। आईपीए करके नहीं दिया, आईपी करके दिया है, वो भी सही है। और आपका जो सिंथेटिक साइटोकाइनिन है, सिंथेटिक साइटोकाइनिन में काइनेटिन एग्जाम्पल आपका होता है विच इज सिंथेटिक। और आइसोलेट किससे किया गया था? ऑटोक्लेव्ड हेरिंग स्पर्म से किया गया था। स्पर्म के डीएनए को जब ऑटोक्लेव कर रहे थे तब आपको काइनेटिन मिला था। और मिला भी किसको था? मिलर, जो आपके मिलर हैं, मिलर और उनके कलीग्स को ये चीज मिली थी काइनेटिन, जो कि एक सिंथेटिक साइटोकाइनिन है। तो बच्चों हमने सब चीज देख ली, हमने ये देख लिया कि साइटोकाइनिन का मतलब क्या होता है, cell division. Naturally occurring cytokinin Miller ने डिस्कवर किया था, मिलर एंड लेथम ने इंडिपेंडेंटली फ्रॉम कॉर्न या मेज से आइसोलेट किया था, विच वॉज जियाटिन। जियाटिन और आइसोपेंटेनाइल एडेनिन दोनों ही आपके नेचुरली अकरिंग साइटोकाइनिन है और सिंथेटिक आपका काइनेटिन है। लेकिन ये सारी चीजें तो हो गई, बट साइटोकाइनिन असल में है क्या, वो चीज भी तो पढ़नी है हम लोगों को। तो साइटोकाइनिन बेसिकली क्या होता है बच्चों? साइटोकाइनिन होते हैं N six adenine derivative phenyl urea compound, phenyl urea compound. ये एडिनिन बेसिकली इनका जो प्रिकर्सर होता है वो एडिनोसिन या आप बोल सकते हो एडिनिन होते हैं, इसीलिए हम इसको कैसे बोलते हैं, इनका जो स्ट्रक्चर होता है उसकी नेमिंग करते हो आप एन सिक्स एडिनिन डेरिवेटिव करके बोलते हो, ठीक है। तो ये आपका शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन था ऑफ साइटोकाइनिन। आगे बढ़ते हैं बच्चों, जब हमने इंट्रोडक्शन पढ़ लिया है तो अब हम बात करते हैं बायोसाइन, बायोसिंथेसिस ऑफ साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन असल में कैसे सिंथेसाइज होता है। अब साइटोकाइनिन सिंथेसिस से पहले साइट ऑफ सिंथेसिस आप देख सकते हो। साइट ऑफ सिंथेसिस क्या है? Site of synthesis, site of synthesis आपकी साइटोकाइनिन की क्या होती है? साइट ऑफ सिंथेसिस होती है आपकी रूट एपिकल मेरिस्टम। बेसिकली मैंने अभी इससे पहले जब हम ऑक्सिन का फंक्शन पढ़ रहे थे तो हमने यहाँ पे क्या फ-, क्या पढ़ा था ऑक्सिन के फंक्शन में कि they are synthesized in shoot apical meristem, function करते हैं रूट एपिकल मेरिस्टम में। लेकिन यहाँ पे साइटोकाइनिन का जो सिंथेसिस होता है, जब हम साइट ऑफ सिंथेसिस की बात करते हैं बच्चों, तो साइटोकाइनिन जो है वो सिंथेसाइज होता है किसमें? आपके रूट एपिकल मेरिस्टम में, रूट एपिकल मेरिस्टम में। रूट एपिकल मेरिस्टम अगर हम डायग्राम के थ्रू समझने की कोशिश करें बच्चों तो ये है, ये आपका रूट है, रूट के एपेक्स में ये आपका रूट है, ये रूट एपेक्स है, रूट एपेक्स में प्रेजेंट होते हैं root apical meristem, root apical meristem.
और रूट एपिकल मेरिस्टम को हम लोग आर ए एम से भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो रूट एपिकल मेरिस्टम में हमारा क्या सिंथेसाइज होता है? हमारे साइटोकाइनिन सिंथेसाइज होते हैं, साइटोकाइनिन सिंथेसाइज होते हैं। अब सिंथेसिस कहाँ हो गया? सिंथेसिस होता है रूट में, या फिर जो भी आपके डेवलपिंग टिश्यूज होते हैं उसमें सिंथेसिस होता है आपका साइटोकाइनिन का। लेकिन फंक्शन हमेशा कहाँ करते हैं बच्चों? फंक्शन करते हैं शूट डेवलपमेंट में। तो हमेशा आप याद रखना ऑक्सिन और साइटोकाइनिन का एक दूसरे से ऑपोजिट फंक्शन होता है और ऑपोजिट साइट ऑफ कहाँ पे ये सिंथेसाइज होते हैं वो भी ऑपोजिट होता है। ऑक्सिन आपका शूट में, शूट के एपेक्स में होता है, साइटोकाइनिन आपका रूट के एपेक्स में होता है। ठीक है, तो ये आपका क्या है, रूट एपेक्स में रूट एपिकल मेरिस्टम साइटोकाइनिन आपका यहाँ पे सिंथेसाइज होता है। जब मैंने यहाँ लिखा shoot root apical meristem, apart from that आपके जो भी डेवलपिंग टिश्यूज हैं, डेवलपिंग टिश्यूज हैं वहां पे भी ये सिंथेसाइज होता है। ठीक है, अब बात करते हैं बायोसिंथेसिस की। बहुत इजी बायोसिंथेसिस है बच्चों, जैसे ऑक्सिन में था कितना इजी पाथवे था, वैसे ही आपके साइटोकाइनिन का पाथवे भी बहुत ज़्यादा इजी ही होता है। ये शुरू कैसे होता है? सबसे पहले आपके पास एडिनोसिन है, जैसे मान लो डाईमिथाइल एलाइल पायरोफॉस्फेट आपके पास प्रेजेंट है, डाईमिथाइल एलाइल पायरोफॉस्फेट, इस पे आपने ऐड किया एटीपी। ठीक है, डाईमिथाइल एलाइल पायरोफॉस्फेट आपके पास प्रेजेंट था, इसमें एडिशन होता है एटीपी का और ये कन्वर्ट होता है रेट लिमिटिंग स्टेप से into isopentenyl five adenosine, isopentenyl adenosine five triphosphate में। अब क्या है, अब आप एक चीज नोटिस कर सकते हो, हमने एटीपी यूज किया था, एटीपी का पूरा ट्राइफॉस्फेट यहाँ पे आ गया है। जब ट्राइफॉस्फेट आया, अब इसमें से क्या होगा, एक एक करके फॉस्फेट ग्रुप्स निकलेंगे। जब एक एक करके फॉस्फेट ग्रुप निकलते हैं, ये अल्टीमेटली कन्वर्ट होता है into isopentenyl, isopentenyl adenosine monophosphate, adenosine monophosphate में। ठीक है, हमने क्या शुरू कहां से किया था, डाईमिथाइल एलाइल पायरोफॉस्फेट पे जब एटीपी लगा तो वो कन्वर्ट किसमें हुआ, आइसोपेंटेनाइल एडिनोसिन 5 फॉस्फेट में। अब 5 ट्राइफॉस्फेट में, ट्राइफॉस्फेट फिर कन्वर्ट होता है into monophosphate, monophosphate then ultimately convert होता है इनटू आपका, या तो बोले हम जियाटिन में, ठीक है, या फिर आप बोल सकते हो साइटोकाइनिन में।
इस तरीके से इसका सिंथेसिस होता है। यहाँ पे जो मोनोफॉस्फेट से कन्वर्जन होता है साइटोकाइनिन का, वो हाइड्रोक्सिलेस एंजाइम की प्रेजेंस से होता है बच्चों। तो अल्टीमेटली आपको क्या मिलता है, साइटोकाइनिन। हमारी शुरुआत कहाँ से हुई, क्योंकि हमने यहाँ पे एटीपी को यूज किया, इसीलिए हम बोलते हैं या तो एडिनोसिन में लगते हैं, एडिनोसिन, एडिनोसिन में भी आप मोनोफॉस्फेट, ट्राइफॉस्फेट, एटीपी, एएमपी या फिर एडीपी को यूज करके आप फाइनली सिंथेसाइज करते हो आपके साइटोकाइनिन को। आई होप ये चीज आपको क्लियर होगी बच्चों। एक बार फिर से ब्रीफिंग कर देती हूँ। यूजुअली क्योंकि अल्टीमेटली आपका एडिनो आइसोपेंटेनाइल एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट है, आप इसको I am कैसे पाथवे भी बोल सकते हो, आई एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट पाथवे भी बोल सकते हो, pathway isopentenyl adenosine monophosphate pathway. इस तरीके से भी आप इस पाथवे का नाम ले सकते हो। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई होगी बच्चों। आप क्लियरली एक बार इस चीज़ को आराम से देख लो, देख के आपको सब अच्छे से समझ में आ जाएगा कि फंक्शन असल में होता कैसा है। I P M P, isopentenyl monophosphate pathway. तो इस तरीके से होता है बायोसिंथेसिस ऑफ साइटोकाइनिन। जब हमने बायोसिंथेसिस, अब बात करते हैं फिजियोलॉजिकल फंक्शंस ऑफ साइटोकाइनिन की। अब हम साइटोकाइनिन के फिजियोलॉजिकल फंक्शंस की पूरी लिस्ट यहाँ पे सामने आपके रिप्रेजेंटेड है बच्चों। हर एक फंक्शन को हम बहुत ज़्यादा डिटेल्ड फॉर्म में पढ़ने वाले हैं। उसमें सबसे पहले हम शुरू करते हैं विद सेल डिवीजन। साइटोकाइनिन क्या करता है, आपने नाम से ही जाना कि सेल फर्स्ट है आपका फंक्शन, सेल डिवीजन। अगर हम सेल डिवीजन की बात करें तो आपका साइटोकाइनिन कैसे प्रमोट करता है सेल डिवीजन को? जैसे आप, आप जानते हो कहाँ सिंथेसाइज हुआ, सिंथेसाइज हुआ है रूट के एपेक्स में, रूट एपिकल मेरिस्टम में साइटोकाइनिन सिंथेसाइज हुआ है। लेकिन इसका फंक्शन कहाँ पे होता है? इसका फंक्शन होता है आपके रूट, जो भी आपका शूट है, शूट के डेवलपमेंट में या शूट के सेल डिवीजन में। मतलब ये बेसिकली क्या करता है, सेल डिवीजन में आपका साइटोकाइनिन is synthesized in, synthesize तो होता है रूट एपिकल मेरिस्टम, सिंथेसाइज कहाँ होता है? Root apical meristem, but helps in maintaining, maintaining shoot apical meristem.
सेल डिवीजन करके, सेल डिवीजन करके जो शूट एपिकल मेरिस्टम को मेंटेन करने का हेल्प कौन करवाता है बच्चों? ये आपका साइटोकाइनिन हेल्प करता है शूट एपिकल मेरिस्टम के मेंटेनेंस में, ताकि उनकी जो पॉपुलेशन है वो मेंटेन रहे, उसको रेगुलेट करने का काम करता है आपका cytokinin with the help of, जब सेल डिवीजन करा करा के उसकी कंसंट्रेशन हाई है तो वो सेल डिवीजन करवाएगा। इस तरीके से ये क्या करते हैं, ये मेंटेन करके रखते हैं आपके शूट एपिकल मेरिस्टम्स को, ठीक है। सेकेंड अगर हम फंक्शन देखें, सेकेंड फंक्शन आप लोगों का से, सेल डिवीजन के बाद होता है बच्चों मॉर्फोजेनेसिस। मॉर्फोजेनेसिस, अब मॉर्फोजेनेसिस का मतलब क्या होता है? अगर हम मॉर्फोजेनेसिस की बात करें तो मॉर्फोजेनेसिस का मतलब क्या होता है? किसी भी सेल, किसी भी टिश्यू या किसी भी ऑर्गन को एक प्रॉपर शेप देने का काम होता है मॉर्फोजेनेसिस। अब मॉर्फोजेनेसिस को कैसे प्रमोट करता है साइटोकाइनिन? मान लो आपके पास कोई एक एक्स प्लांट है, हमारे पास क्या है बच्चों, एक्स प्लांट मतलब एक छोटी सी टहनी है, छोटी सी मतलब बहुत छोटी सी आपके पास आ, कोई टिश्यू है प्लांट का, हो सकता है उसकी स्टेम का छोटा सा पोर्शन हो या उसके लीफ का छोटा सा पोर्शन हो, उसको हम बोलते हैं एक्स प्लांट, ठीक है। ये क्या हो गया, this is your ex plant. इस एक्स प्लांट पे मैंने क्या किया, इस एक्स प्लांट पे मैंने सप्लाई करा है आपको ऑक्सिन, ठीक है, एंड साइटोकाइनिन। ऑक्सिन और साइटोकाइनिन को एक साथ मैं इस पे सप्लाई कर रही हूँ और इसका रेशियो मैंने इक्वल रखा है, वन रेशियो वन रखा है, ठीक है। मैंने क्या बोला, मैंने आपसे बोला मैंने एक एक्स प्लांट लिया, एक्स प्लांट दैट इज किसी भी प्लांट के छोटा सा लीफ का हिस्सा, लीफ का टुकड़ा या फिर स्टेम का टुकड़ा ले लिया, उसको मैंने एक कल्चर मीडियम में प्लेस कर दिया और वहां पे सप्लाई किया है auxin cytokinin in equal ratio. ये क्या है, ये इक्वल रेशियो है, इक्वल रेशियो। तब क्या होता है, तब आपका एक्स प्लांट जब इक्वल रेशियो में आप ऑक्सिन और साइटोकाइनिन को देते हो तो एक्स प्लांट डेवलप किस पे कर जाता है, develops into callus, develops into callus बना। अब कैलस में क्या करते हैं हम लोग, हमारे पास क्या आ गया बच्चों, हमारे पास कैलस आ गया, एक टुकड़ा, एक सेल था, सेल नहीं, सेल ने क्या किया, बहुत डिवाइड हुआ, बहुत डिवाइड हुआ, बहुत डिवाइड हुआ और जनरेट कर लिया कैलस, ठीक है। कैलस यहाँ पे आया, मान लो दिस इज कैलस. ये कैलस क्या करता है, ये कैलस में अब आपने क्या सप्लाई किया, ऑक्सिन और साइटोकाइनिन। लेकिन अब क्या है, ऑक्सिन की कंसंट्रेशन आपने रखी है हाई और साइटोकाइनिन की कंसंट्रेशन आपने रखी है लो। अब आप जानते हो ऑक्सिन क्या प्रमोट करता है, ऑक्सिन रूटिंग को प्रमोट करता है, राइट। तो ऑक्सिन अगर आपने हाई रखी है, साइटोकाइनिन आपने कम रखा है, तो इस कैलस में क्या होगा, इस कैलस में रूट डेवलपमेंट शुरू हो जाएगा बच्चों, इस तरीके से रूट डेवलपमेंट शुरू हो जाएगा, राइट। और रूट डेवलपमेंट जैसे ही शुरू हुआ, अब आपने देखा कैलस को आपने क्या ट्रीटमेंट दी, ऑक्सिन साइटोकाइनिन में ऑक्सिन हाई रखा और साइटोकाइनिन लो किया तो रूट डेवलपमेंट हो गया। अब अगर आप क्या करो, अब इसी में आप कैलस में आप ऑक्सिन साइटोकाइनिन की रेशियो में, ऑक्सिन साइटोकाइनिन की रेशियो में साइटोकाइनिन को हाई रख दो और ऑक्सिन को लो रख दो, तब आपका यही जो कैलस है वो क्या डेवलप करेगा, ये डेवलप करने लग जाएगा शूट को। क्या डेवलप करेगा बच्चों, शूट को डेवलप करेगा आगे जाके। तो इसीलिए हम क्या बोलते हैं, आपका जो साइटोकाइनिन है, ऑक्सिन भी मॉर्फोजेनेसिस को प्रमोट करता है, कैसे करेगा, रूट फॉर्मेशन करवा के, लेकिन आपका साइटोकाइनिन क्या करेगा, साइटोकाइनिन आपका मॉर्फोजेनेसिस करेगा। बट जब हम उसकी कंसंट्रेशन को बहुत ज्यादा इंक्रीज कर देंगे ऑक्सिन के टर्म्स में, तो आपका एक्स प्लांट में शूटिंग डेवलप हो जाएगी, दैट इज शूट फॉर्मेशन होने लग जाएगा। This is known as morphogenesis. मतलब यहाँ पे आपका साइटोकाइनिन क्या प्रमोट कर रहा है, शूट फॉर्मेशन को प्रमोट कर रहा है। थर्ड हमारा पॉइंट क्या होता है बच्चों, थर्ड पॉइंट होता है आपका जो साइटोकाइनिन का थर्ड फंक्शन है वो है क्लोरोप्लास्ट मैचुरेशन कॉज करना। अब क्लोरोप्लास्ट मैचुरेशन क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट मैचुरेशन, क्लोरोप्लास्ट मैचुरेशन का मतलब क्या है बच्चों? यूजुअली आपने नोटिस किया होगा जिस प्लांट को कोई भी आपने एक पौधे तो आप ये देखते हो जो सन, जिनको बहुत प्रॉपर सनलाइट मिल रही होती है, लाइट ग्रोन प्लांट्स होते हैं, बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे होते हैं। कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जो डार्क में आपने रख दिया तो वो अजीब से बिल्कुल स्टंटेड ग्रोथ दिखाते हैं, लार्ज उनके लॉन्ग लॉन्ग इंटरनोड्स प्रेजेंट होते हैं। तो ऐसे प्लांट जिनको हम डार्क में विदाउट सनलाइट या शेड में ग्रो करते हैं, उन प्लांट्स को हम बोलते हैं इटियोलेटेड प्लांट्स। पहले इस कॉन्सेप्ट को जानो, इटियोलेटेड प्लांट क्या होते हैं बच्चों? इटियोलेटेड प्लांट्स। अब इटियोलेटेड प्लांट्स क्या होते हैं? प्लांट्स जो कि that are grown in shade, ठीक है, शेड या डार्क में ग्रोन प्लांट्स को हम बोलते हैं etiolated plants. Plants grown in shade और डार्क, उनको बोलते हैं इटियोलेटेड प्लांट्स। अब ये इटियोलेटेड क्यों होते हैं? क्योंकि जब हम पौधों को शेड में या डार्क में ग्रो करते हैं तो उनका जो प्रोप्लास्टिड होता है बच्चों, इन केसेस में क्या होता है, जो आपका प्रोप्लास्टिड है जिसको आगे जाके क्या बनाना होता है, प्रोप्लास्टिड को इन प्रेजेंस ऑफ, अगर इस पे लाइट पड़ी तो ये कन्वर्ट होता है इनटू क्लोरोप्लास्ट। किसमें कन्वर्ट होता है? इनटू क्लोरोप्लास्ट। लेकिन इन केसेस जो इटियोलेटेड प्लांट होते हैं ये कब कन्वर्ट होगा? ये तब कन्वर्ट होगा जब इन पे पड़ेगी लाइट, सनलाइट यहाँ पे पड़ेगी, ठीक है। अब अगर प्रोप्लास्ट में, प्रोप्लास्टिड या प्रोटोप्लास्टिड में आपकी क्या पड़ेगी, सनलाइट पड़ेगी, तब वो कन्वर्ट होता है इनटू क्लोरोप्लास्ट। जो एंजाइम्स होते हैं वो सिंथेसाइज होते हैं और आपके प्रोप्लास्टिड या प्रोटोप्लास्टिड को कन्वर्ट करने में हेल्प करते हैं इनटू मैच्योर इंटैक्ट क्लोरोप्लास्ट। लेकिन अब क्या होता है, जब आप प्लांट को, सीडलिंग को कहाँ रख देते हो, शेड में रख देते हो, विदाउट लाइट रख देते हो, उस केस में क्या होता है, उस केस में आपका विदाउट लाइट, ये तो विथ लाइट था, विदाउट लाइट क्या होता है, विदाउट लाइट आपका प्रोटोप्लास्टिड या प्रोप्लास्टिड जो है यहाँ पे, ये जो प्रोप्लास्टिड है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, वो क्लोरोप्लास्ट ना बनके गेट्स कन्वर्टेड इनटू इटियोप्लास्ट। किसमें कन्वर्ट हो जाता है, इटियोप्लास्ट, जिसकी वजह से इस इटियोप्लास्ट में क्या नहीं होता बच्चों, इस इटियोप्लास्ट लैक करते हैं क्लोरोफिल, दे लैक क्लोरोफिल। तो अब क्योंकि वो क्लोरोफिल लैक करते हैं तो इसीलिए इनके जो लीव्स होते हैं या इनकी जो ग्रोथ होती है वो बहुत अजीब सी स्टंटेड ग्रोथ के नाम से कहलाई जाती है, या और इनके इंटरनोड्स भी बहुत लंबे लंबे होंगे, बहुत एनलार्ज्ड लॉन्ग इंटरनोड्स इनके पास पाए जाते हैं। साइटोकाइनिन की जब कंसंट्रेशन बढ़ती है in presence of light, light की जरूरत होती है साइटोकाइनिन पे, तो साइटोकाइनिन अगर आपने इसमें साइटोकाइनिन को सप्लाई किया या साइटोकाइनिन की कंसंट्रेशन इंक्रीज की, तो साइटोकाइनिन हेल्प करती है आपके इटियोप्लास्ट में जो भी इमेच्योर हमारा क्लोरोप्लास्ट था, जो डेवलप नहीं हो पाया था फुल्ली फंक्शनल इंटैक्ट क्लोरोप्लास्ट बनने में, क्लो-, आपका जो cytokinin in presence of light help करता है उसको मैच्योर क्लोरोप्लास्ट बनने में, ताकि वो सिंथेसाइज कर सके आपका क्लोरोफिल और कैरी आउट कर सके फोटोसिंथेसिस। ठीक है, तो इसीलिए आपका जो साइटोकाइनिन है, तब बोलते हैं कि साइटोकाइनिन जो इमेच्योर क्लोरोप्लास्ट है उसको हेल्प करता है to get converted into mature chloroplast. वो भी लेकिन कब होगा, जब लाइट उसको मिलेगी, जब साइटोकाइनिन की कंसंट्रेशन इंक्रीज होगी, क्योंकि साइटोकाइनिन को बनने के लिए भी कहीं ना कहीं उसके लिए क्या जरूरी होता है, आपके, अ, लाइट की जरूरत होती है। ठीक है, तो इसीलिए हमने क्या बोला, हमने बोला कि क्लोरोप्लास्ट मैचुरेशन में भी हेल्प करता है आपका साइटोकाइनिन। अब क्लोरोप्लास्ट मैचुरेशन की बात हो गई, तो इसके बाद हम फोर्थ पॉइंट पढ़ते हैं बच्चों। फोर्थ पॉइंट क्या है आपका, fourth point is it delays senescence. Delays senescence. अब सेनिसेंस क्या होता है, अगर हम सेनिसेंस की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले समझने की जरूरत है सेनिसेंस क्या होता है। सेनिसेंस होते हैं बेसिकली बच्चों, ये एक एनर्जी डिपेंडेंट, एनर्जी डिपेंडेंट मतलब एटीपी डिपेंडेंट, डिपेंडेंट प्रोसेस है।
क्या है? सेनेसेंस एक एटीपी डिपेंडेंट प्रोसेस है जो एक सेल को लेके जाता है टुवर्ड्स, मतलब एजिंग का एक ऐसा प्रोसेस है जो लेके जाता है टुवर्ड्स सेल डेथ, मतलब डेथ। जैसे जैसे एक सेल एज्ड होता है, एज्ड होता है, अल्टीमेटली उसकी क्या होगी, डेथ ही तो होगी। तो ये सेनेसेंस वो ही एजिंग प्रोसेस है which is energy dependent, that is energy dependent मतलब एटीपी डिपेंडेंट प्रोसेस है। इस प्रोसेस में क्या होता है बच्चों, जब सेनेसेंस हो रहा होता है किसी में, तो सेनेसेंस कब, और एक और चीज हमेशा याद रखना बच्चों, सेनेसेंस कब होता है, जब आपकी फ्रूट की राइपनिंग शुरू हो जाती है, वो मार्क करता है द स्टार्टिंग ऑफ सेनेसेंस। क्या बोला मैंने, जब फ्रूट की राइपनिंग होने लग जाती है, फ्रूट पकने लग जाता है, कोई भी फल पकने लगता है, तब वो इनिशिएशन मार्क करता है सेनेसेंस का। सेनेसेंस के प्रोसेस में क्या होता है, जो भी कोई भी सेल, टिश्यू या ऑर्गन जिसमें सेनेसेंस हो रहा होता है, वो क्या करता है, इसमें एंजाइम्स होते हैं, कुछ एंजाइम्स होते हैं during senescence causes breakdown of macromolecules. जो भी मैक्रोमोलिक्यूल्स है आपके, उनका ब्रेकडाउन करवाता है। सेनेसेंस के टाइम पे जो एक्टिवेटेड एंजाइम्स होते हैं वो मैक्रोमोलिक्यूल्स का ब्रेकडाउन करवाते हैं इनटू सिंपलर मॉलिक्यूल्स। जैसे आपने बायोमोलिक्यूल्स पढ़ा, राइट? बायोमोलिक्यूल्स में हमने बोला न्यूक्लिक एसिड है, न्यूक्लिक एसिड किससे बना है, न्यूक्लियोटाइड से बना हुआ है, राइट? न्यूक्लिक एसिड पॉलीन्यूक्लियोटाइड की चेन होती है। प्रोटीन्स क्या है, अमाइनो एसिड से बना है। तो अमाइनो एसिड्स क्या है, बिल्डिंग ब्लॉक है प्रोटीन्स के। आपके कार्बोहाइड्रेट्स हैं, जो भी है, शुगर्स है, कुछ भी चीज़ क्या बनी है बच्चों, बहुत सारे मोनोमर्स के जुड़ने की वजह से ये एक बहुत कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स बनते हैं या मैक्रोमोलिक्यूल्स बनते हैं। तो अब क्या है, एंजाइम्स उन्हीं मैक्रोमोलिक्यूल्स को कन्वर्ट किसमें कर देगा, into simpler molecules, into simpler molecules. और ये सिंपलर मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, ये सिंपलर मॉलिक्यूल्स रीलोकेट होते हैं कहाँ पे, ऐसी जगह पे इनको भेजा जाता है ये सिंपल मॉलिक्यूल्स को जहाँ पे एक्चुअली कोई भी ग्रोइंग, जैसे मान लो कोई डेवलपिंग लीफ है जो ग्रो कर रहा है अभी अभी, कोई भी ग्रोइंग पार्ट होगा एक प्लांट का, ये सारे न्यूट्रिएंट्स को उस जगह पे रीलोकेट किया जाता है ताकि वो उनकी ग्रोथ को प्रमोट कर सके। क्योंकि इस जगह पे अब तो जहाँ पे जिस भी ऑर्गन में, जिस भी साइट पे सेनेसेंस हो रहा होगा, अब उसको तो, क्योंकि वो तो उसकी अल्टीमेटली डेथ होने वाली है, तो उसको तो न्यूट्रिएंट्स वगैरह की जरूरत नहीं होती। तो एंजाइम्स प्रोड्यूस होते हैं जो मैक्रोमोलिक्यूल्स, जो भी न्यूट्रिएंट्स वहां सप्लाई हो रहा होता है उनको तोड़ देते हैं और उनको रीलोकेट करते हैं ऐसी जगह पे जो, जो पार्ट आपका ग्रो कर रहा है प्लांट में, ठीक है, प्लांट का उस पार्ट में, अ, उसको रीलोकेट करते हैं जो ग्रो कर रहा होता है। तो यही चीज है आपकी सेनेसेंस में, enzymes causes breakdown of macromolecules into simpler molecules, simpler molecules and relocate them to sites of developing sites of developing leaves हो सकता है, शूट्स हो सकते हैं, जो भी चीज़ है उन साइट्स पे इसको रीलोकेट कर दिया जाता है। अब साइटोकाइनिन यहाँ पे क्या फंक्शन करता है? साइटोकाइनिन क्या करता है बच्चों, सेनेसेंस के प्रोसेस को डिले करता है। मतलब अगर आपके पास साइटोकाइनिन है, हमारे पास क्या है, अगर हमारे पास साइटोकाइनिन है तो साइटोकाइनिन क्या करेगा, जो एंजाइम्स अब एंजाइम्स क्या कर रहे हैं, ये एंजाइम्स तो न्यूट्रिएंट्स का, जो भी न्यूट्रिएंट्स वहां पे जा रहे हैं उनको तोड़ दे रहे हैं, राइट। लेकिन साइटोकाइनिन क्या इंश्योर करता है, साइटोकाइनिन इंश्योर करता है कि जो साइट पे सेनेसेंस हो रहा है वहां पे वो न्यूट्रिएंट्स का ट्रांसलोकेशन करते रहे, ताकि जो सेनेसेंस का प्रोसेस बहुत तेजी से चल रहा है वो क्या हो जाए, वो थोड़ा सा डिले हो जाए। तो साइटोकाइनिन क्या करता है, साइटोकाइनिन प्रमोट करता है, promotes translocation of translocation of nutrients. क्या करता है, cytokinin promotes translocation of nutrients to the site of senescence to delay the process. इस तरीके से साइटोकाइनिन ने क्या क्या किया बच्चों, साइटोकाइनिन ने सबसे पहले सेल डिवीजन किया। सेल डिवीजन क्यों करवाता है, ताकि शूट, क्योंकि उसका काम क्या है, शूट डेवलपमेंट में या शूट के फॉर्मेशन में, फॉर्मेशन को प्रमोट करना साइटोकाइनिन का वो है, फंक्शन है। अब लेकिन वो कैसे उसको करेगा, जब वो सेल डिविजन्स करवाएगा वो शूट एपिकल मेरिस्टम को भी मेंटेन रखने का काम करता है और शूट फॉर्मेशन में भी हेल्प करता है। सेकंड आपका फंक्शन मॉर्फोजेनेसिस, आपने देखा अगर कैलस बना, एक अन क्या बोलते हैं आप, एक ना बहुत बड़ा मास ऑफ सेल है, इसमें जो सेल्स प्रेजेंट होते हैं उनमें एबिलिटी होती है अनकंट्रोल्ड सेल डिवीजन की, वो सेल डिवाइड कर सकते हैं, बहुत अच्छी उनमें फंक्शनैलिटी होती है, ठीक है, सेल डिवीजन की। तो कैलस है, कैलस में आपने साइटोकाइनिन का रेशियो को हाई किया तो शूट डेवलपमेंट हो जाएगी, ऑक्सीजन के कंसंट्रेशन को हाई किया तो रूट डेवलपमेंट हो जाएगी। इस तरीके से मॉर्फोजेनेसिस में भी आपका साइटोकाइनिन हेल्प करता है। थर्ड आपका फंक्शन क्या है, मैंने बोला आपको क्लोरोप्लास्ट मैचुरेशन करवाता है। क्लोरोप्लास्ट मैचुरेशन का मतलब क्या है, जो भी डार्क में ग्रोन सीडलिंग्स होते हैं, क्योंकि उनमें जो प्रोटोप्लास्टिड है या प्रोप्लास्टिड है वो मैच्योर क्लोरोप्लास्ट ना बना के इटियोप्लास्ट में कन्वर्ट हो जाता है। अगर साइटोकाइनिन है, सिंथेसाइज हुआ है in presence of light present है, तो वो क्या करता है, वो वो इमेच्योर क्लोरोप्लास्ट को मैच्योर क्लोरोप्लास्ट में कन्वर्ट होने में हेल्प करता है, ताकि उसमें क्लोरोफिल भी सिंथेसाइज हो और क्लोरोफिल की मदद से फिर प्लांट एक नॉर्मल हेल्दी लाइफ ग्रो कर, लाइफ की तरह डेवलप हो सके, ठीक है। थर्ड जो फोर्थ पॉइंट है आपका, that is डिले करता है सेनेसेंस को। सेनेसेंस को डिले करने का मतलब होता है ये जिस भी साइट पे सेनेसेंस हो रहा होगा, मतलब न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई को रोक के वापस से ऐसी साइट पे भेजा जाएगा जहां पे एक्चुअल में ग्रोथ हो रही है, वहां भेजने का काम को डिले करता है बाय उस ट्रांसलोकेशन को प्रमोट करके। मतलब भैया भेजो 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 न्यूट्रिएंट्स भेजो इस साइट पे जहां पे भी सेनेसेंस हो रहा है, अच्छे से भेजो अच्छे से भेजो ताकि सेनेसेंस का प्रोसेस थोड़ा सा स्लो हो जाए। ये भी काम करता है आपका साइटोकाइनिन। यूजुअली क्या होता है बच्चों, आपको याद, आप देखोगे जब हम आगे और पढ़ेंगे तो आपके दो एंजाइम्स, मैंने अभी इससे पहले बोला था, एक होता है abscisic acid, abscisic acid and ethylene, दोनों ही एंजाइम्स, एब्साइसिक एसिड हो गए और इथाइलिन, ये दोनों वो एंजाइम्स हैं जो क्या करते हैं, ये दोनों ही एंजाइम्स आपके सेनेसेंस को प्रमोट करते हैं। क्या करते हैं, ये प्रमोट करते हैं सेनेसेंस को। दोनों ही हार्मोन्स आपके सेनेसेंस को प्रमोट करते हैं। अब सेनेसेंस को प्रमोट ये एंजाइम्स करते हैं ड्यूरिंग स्ट्रेस कंडीशन, आप भी जानते हो एब्साइसिक एसिड और इथाइलिन जो होते हैं दोनों ही क्या है, स्ट्रेस, एक तरीके से स्ट्रेस हार्मोन कंसिडर किए जाते हैं। दोनों को ही क्या कंसिडर किया जाता है, स्ट्रेस हार्मोन। एब्साइसिक एसिड हो गया आपका हार्मोन। एब्साइसिक एसिड क्या है, एब्साइसिक एसिड होता है वाटर स्ट्रेस हार्मोन और इथाइलिन बेसिकली आपका फ्रूट राइपनिंग सब चीज़ों में इन्वॉल्व होता है। लेकिन ये भी क्या करेंगे, जहां पे भी कि मैंने आपसे बोला था ऑक्सिन क्या करता है, ऑक्सिन प्राइमरी रूट डेवलपमेंट नहीं करने देता या फॉर्मेशन नहीं करने देता। क्यों? क्योंकि इथाइलिन वहां पे प्रोड्यूस होता है। इथाइलिन जब प्रोड्यूस होता है तो वो क्या करता है, वो ऑक्सिन को अपना फंक्शन परफॉर्म नहीं करने देता, जिसके वजह से आपका प्राइमरी रूट फॉर्मेशन में वो हेल्प नहीं कर पाती। ठीक है, तो कहीं ना कहीं इनहिबिटरी टाइप ऑफ फंक्शन होता है। मैंने आपसे क्या बोला, कुछ कुछ हार्मोन्स ऐसे होते हैं जिनका प्रमोट, ग्रोथ को प्रमोट करने का फंक्शन होता है, कुछ कुछ ऐसे होते हैं जो इनहिबिटरी फंक्शन शो करते हैं। और इथाइलिन और एब्साइसिक एसिड दोनों ही ऐसे स्ट्रेस हार्मोन्स हैं जो इनहिबिटरी फंक्शन परफॉर्म करते हैं रादर देन प्रमोटिंग ग्रोथ। ठीक है, तो ये दोनों चीजें आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है बच्चों। क्यों? क्योंकि you know that different direct direct questions आता है, कोई हार्ड एंड फास्ट क्वेश्चन नहीं आता, किसी डीप पूछ लिया जाए ऐसा कुछ नहीं होता। इसके अलावा एक फंक्शन मैं आप लोगों को और बता देती हूँ regarding cytokinin, that is fifth मेरा फंक्शन हो जाएगा। ये क्या करते हैं, इनहिबिट करते हैं, इनहिबिट करते हैं एपिकल डोमिनेंस। क्या करते हैं, इनहिबिट करते हैं एपिकल डोमिनेंस को। अब एपिकल डोमिनेंस इनहिबिट करने का मतलब क्या है बच्चों, एपिकल डोमिनेंस को इनहिबिट करने का मतलब होता है, आप जानते हो ऑक्सिन सिंथेसाइज हुआ था शूट एपिकल मेरिस्टम में, जब तक ऑक्सीजन वहां पे है, ऑक्सीजन सप्लाई हो रहा है, लेकिन सिंथेसाइज तो शूट एपिकल मेरिस्टेम में हो रहा है ना, तो तब तक तो वो क्या करेगा, वो मेक श्योर करेगा शूट डेवलप हो रही हो, राइट, लेटरल बड फॉर्मेशन नहीं हो। लेकिन जैसे ही आप कट कर देते हो शूट को, शूट के एपेक्स को, तो लेटरल बड फॉर्मेशन हो जाता है। वो लेटरल बड फॉर्मेशन कौन प्रमोट करता है? ये जो लेटरल बड फॉर्मेशन होता है ये प्रमोट कौन करता है? आपका, आपका करता है साइटोकाइनिन। मतलब वो एपिकल डोमिनेंस को, जो अभी तक ऑक्सीजन की प्रेजेंस में एपिकल डोमिनेंस चल रहा था, अब क्योंकि एपेक्स तो खत्म हो गया है, उसके वजह से अब क्या है, जो साइड वाइज ग्रोथ थी उसको कौन प्रमोट करता है? उसको साइटोकाइनिन प्रमोट करता है। तो इसीलिए हम बोलते हैं साइटोकाइनिन इनहिबिट करता है एपिकल डोमिनेंस, बट क्या करता है, प्रमोट करता है लेटरल बड, बड फॉर्मेशन। तो ये कुछ फंक्शंस थे बच्चों जो हम लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़े, ठीक है। क्या क्या पढ़ लिया हमने? नॉर्मल फंक्शंस थे cell division, morphogenesis, shoot formation, chloroplast maturation, inhibition of apical dominance और सेनेसेंस। मैंने शूट फॉर्मेशन अलग से भी लिखा है, मैंने आपको पहले ही बता दिया ऑक्सिन और साइटोकाइनिन का एक दूसरे से ऑपोजिट फंक्शन होता है, इसीलिए हम क्या बोलते हैं कि ऑक्सिन क्या है आपका, ऑक्सिन नेगेटिव रेगुलेटर है, नेगेटिव रेगुलेटर है शूट फॉर्मेशन के लिए, फॉर शूट फॉर्मेशन, और पॉजिटिव रेगुलेटर है किसके लिए, आपका जो साइटोकाइनिन है वो क्या है, पॉजिटिव रेगुलेटर है फॉर शूट फॉर्मेशन। ये पॉइंट आपको बहुत अच्छे से याद रखना है बच्चों कि ये क्या है, पॉजिटिव रेगुलेटर है सेल डिवीजन का इन शूट। चलिए, तो ये हमारा क्या था बच्चों, हमने आज पूरे ऑक्सिन के बारे में पढ़ लिया, साइटोकाइनिन को भी पढ़ लिया। अब हम आगे पढ़ेंगे इथाइलिन और आपके, हम क्या क्या पढ़ेंगे बच्चों, इथाइलिन पढ़ेंगे और एब्साइसिक एसिड पढ़ेंगे, गिब्रेलिक एसिड पढ़ेंगे। हमें बहुत सारे एसिड्स के बारे में, दैट इज हार्मोन्स के बारे में पढ़ना है। तो होपफुली आपको आज का लेक्चर भी समझ में आया होगा बच्चों। जैम के हिसाब से जैसे जैम में क्वेश्चन आते हैं इसी टाइप के क्वेश्चंस आपके गैट बी में भी आएंगे, गेट में भी इसी तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। कोई डीप बहुत ज़्यादा थ्योरी अंदर सिग्नलिंग के बारे में नहीं आता, जैसे साइटोकाइनिन की सिग्नलिंग टू कंपोनेंट सिग्नलिंग होती है, हिस्टिडिन काइनेस उसमें रिक्वायर्ड होता है, ये सारी चीज़ें आपसे नहीं पूछी जाएंगी। जो जनरलाइज्ड फंक्शन और हार्मोन्स क्या सिंथेसाइज होता है, कैसा उसका बायोसिंथेसिस होता है, उसी के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं। होपफुली आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा। आप रिवाइज करोगे, कोरिलेट करके पढ़ोगे ऑक्सिन और साइटोकाइनिन का फंक्शन, तो आपको बहुत अच्छे से उसको याद करने में भी हेल्प मिलेगी और आप बहुत लॉन्ग टाइम तक मेमोराइज भी कर सकेंगे। आज के लिए इतना ही बच्चों, थैंक यू सो मच।